Hello engineers, welcome to the next session. इस सेशन में हम लोग इस व्हील रिम को बनाने वाले हैं, ठीक है। तो ज़रा गौर से देखिए, यहाँ पे इंचेस में हमें काम करना है। ये रहा इसका फ्रंट व्यू, ये हमारा सेक्शनल साइड व्यू। इसको यहाँ से काटा गया है और स्पोक का डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है, थ्री इंच बाय वन इंच का। तो हमें क्या करना होगा, आधा पोर्शन बना के हम इसको रिवॉल्व करेंगे, फिर एक स्पोक को बनाएंगे, उसके बाद उसको हम पैटर्न करेंगे। ओके, फिर बाकी का काम हम कर सकते हैं। यहाँ पे कटआउट है, यहाँ पर छः होल है, लास्ट में फिलेट्स। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। इंच में लेना है, एक नया फाइल लूंगा, एज it is रहने दूंगा। ओके, यहाँ से हम सारे डेटम्स को ऑन कर देते हैं। इसको सेलेक्ट किया और रिवॉल्व में जाता हूँ। प्लेन की ज़रूरत नहीं है, आप सबको ऑफ कर सकते हो। राइट क्लिक करके सेंटर एक्सिस ले लो। अब ज़रा ध्यान से देखिए इस डिज़ाइन को, आधा पोर्शन बनाऊंगा, मिरर करूंगा। यहाँ रेक्टेंगल बनाएंगे छोटा सा। चलिए फिर यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। सारा डायमेंशन इंचेस में दिया हुआ है, तो मैं लाइन से शुरुआत करता हूँ। यहाँ से ऐसा, उसके बाद ऐसा, ऐसा, छोटा सा ऐसा ले लो और उसके बाद ऐसा कर दो। अब इन सबको हम मिरर कर देते हैं। ये देख लीजिए, अभी सबको डायमेंशन डालेंगे। टोटल देख लीजिए 7.25 इंचेस है, 7.25 इंचेस। यहाँ से यहाँ तक 7.25 हो गया। ये हमारा 0.3, ये हमारा 0.25, 0.3, ये हमारा 0.25। अगला ये देखिए 0.75, मतलब इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक 0.75। और यहां पर देखिए इस कॉर्नर से ऊपर तक 0.75। अगेन गलती हो गई, अंडू करता हूं, वर्टिकल लेना है, यहां से पकड़ो, लाइन लो, यहां पे क्लिक करो, 0.75। और कौन सा डायमेंशन बच गया है बॉस? बाकी का तो कुछ नहीं दिख रहा, एक और ले लेना है यहाँ पे। इसका टोटल देख लीजिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक 9.5 इंच का है, यानी सेंटर से लेकर के यहाँ तक 9.5 इंच।
ये वाला हमारा थोड़ा सा गड़बड़ दिख रहा है, तो इसके लिए हमें कुछ तो करना होगा। अब जरा ध्यान से देखो, ये इसके बराबर ही दिख रहा है, तो हमें क्या करना चाहिए, इसको पकड़ो, कंट्रोल इसको पकड़ो, हॉरिजॉन्टली अलाइन कर दो। ये कुछ ऐसा है, ठीक है। तो ये हमारा पहला प्रोफाइल तो बनके हो गया तैयार। ये देखो 0.25 यहाँ पर इसके बराबर ही दिख रहा है सब कुछ, तो मैंने उसी के बराबर में ले लिया। अब यहाँ पर जरा गौर से देखो, ये वाला प्लेट आधा पोर्शन बनाऊंगा तो एक ही साथ हम दोनों को रिवॉल्व कर सकते हैं। देखते हैं कैसे। रेक्टेंगल ले लो, यहां से हमें ऐसा कुछ लेना है। अब जरा ध्यान से देखिए इधर क्या डायमीटर है, 7.5 का डायमीटर है, तो मैं 7.5 डिवाइडेड बाय 2 कर देता हूं। 7.5 डिवाइडेड बाय 2। अगला क्या है, थिकनेस देखिए यहां पर 0.5, तो मैं यहां पर 0.5 करता हूं। ये हो गया हमारा। एक चीज का ध्यान रखना होगा हम लोगों को, ये जो सेंटर एक्सिस है वो यहाँ हमें नहीं चाहिए था, हमें यहाँ चाहिए था, क्योंकि रिवॉल्यूशन हमें इस एक्सिस में करना है ना। तो मैं क्या करता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ थोड़े टाइम के लिए, बाकी सारे डायमेंशंस को मैं लॉक कर दूंगा यहाँ से। ओके, और यहाँ पे हमें लेना है एक्सिस और ओके कर दो। ये देख लीजिए, ये हमारा फर्स्ट स्टेप हुआ कंप्लीट। सी, याद रखिए ये सेंटर के इस पार है प्लेट, इसीलिए मैंने राइट साइड में ही लिया है। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आपको पता चलेगा राइट साइड में ही मैंने लिया है, इसको सिमेट्रिक नहीं लेना है, राइट साइड में है। यहाँ पर भी देख सकते हो राइट साइड में है। ओके, तो मैंने एक ही साइड लिया है इसको। चलो ये हमारा हो गया, कंट्रोल प्लस डी। अब इतना होने के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, सो जरा ध्यान से देखिए, ये स्पोक्स बनाने हैं। मैं एक बार बता देता हूं कि जो मैं अभी करने जा रहा हूं उसको एक एक स्टेप को जरा ध्यान से देखो, क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, समझे। तो इसमें सबसे पहले मैं एक ट्रेजेक्टरी पाथ बना लेता हूं, यहां से देख लीजिए, सी। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये प्रोफाइल बनाएंगे और यहां पर इलिप्टिकल प्रोफाइल बनाएंगे, और इन तीनों की मदद से हम स्वेफ्ट ब्लेंड करेंगे। तो चलिए फिर काम चालू करते हैं। सबसे पहले मैं पाथ बनाता हूं और देख लीजिए यहां पर लोकेशन दिया हुआ है 2.2 का, ठीक। तो चलिए मैं बताता हूं पहले क्या करना है। सो पहले मैं इस प्लेन पे जाता हूं, स्केच में जाता हूं।
और यहाँ से हम लोग कर देंगे हिडन लाइन, राइट क्लिक करके रेफरेंस ले लो, ये हो गया। बाकी और ज़्यादा कुछ ज़रूरत नहीं है। मैं एक आर्क ले लेता हूँ यहाँ से पकड़ के यहाँ तक और कुछ ऐसा। रेडियस तो दिया हुआ है 8 का, ये ले लिया मैंने। अब दूसरा देखिए यहाँ से यहाँ तक लोकेशन दिया हुआ है 2.20 इंचेस का, तो वो भी ले लेता हूँ मैं। यहाँ से यहाँ तक 2.20, शाबाश। और इसका लोकेशन देखो 0.30 के बराबर ही है। अगर आप ऐसे भी कैलकुलेट करोगे तो भी उतना ही आने वाला है। जरा ध्यान से देखो इसका टोटल कितना दिया है, 1 का, सेंटर से कितना हो जाएगा 0.5 इंचेस। और यहां पर कितना दिया हुआ है 0.8 इंचेस, तो 0.8 माइनस 0.5 बचा कितना 0.3, तो यहां वही दिया हुआ है, ठीक ना। तो आप चाहो तो यहां से यहां तक का हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस 0.3 डाल सकते हो। और ये हमारा ट्रेजेक्टरी बनके तैयार है। अब आप यहां से शेडिंग विथ एजेस कर लो, ओके करो। सी ये हमारा एक तो बन गया है। अब मैं जरा डेटम्स को ऑफ कर देता हूं। मैंने इसको सेलेक्ट किया और यहां से स्वेफ्ट ब्लेंड लिया। स्टार्ट हम करने वाले हैं नीचे से, ये लिया मैंने और सेक्शंस में जाओ। यहां पर हम लोगों को स्केच्ड सेक्शन का यूज करना है क्योंकि हमने प्रोफाइल पहले से ही बनाया नहीं है, हमें ऑन the spot अभी के अभी बनाना होगा, इस एंड में और इस एंड में। स्केच में जाता हूं। अब जरा इसका प्रोफाइल हम देख लेते हैं कैसा है कैसा नहीं। सबसे पहले आप यहां से रेफरेंस ले लो, यहां से मैं लाइन लेता हूं। कौन सा प्रोफाइल लेना है, ये वाला प्रोफाइल लेना है, ये देख लो, समझे। यहां पर रेडियस 0.40, एंगल दिया हुआ है 25 डिग्री, तो चिंता की कोई बात नहीं। मैं यहां से ऐसे जाता हूं, आर्क लेता हूं यहां से ऐसा करके, फिर यहां से मैं लाइन लूंगा। ओके, अभी मैं टेंजेंट कर देता हूं जरा, इसको इसको टेंजेंसी कर दिया, इसको इसके साथ टेंजेंसी कर दिया, ये पहले से ही है। और मैं इसके सेंटर को इसके साथ कोइंसिडेंट कर देता हूं। दोनों के बीच का डिग्री हम 25 डिग्री का लेंगे, 25 डिग्री, और ये रहेगा 0.40 और 0.4। ध्यान में रखिए इसको इसके साथ टेंजेंट होना जरूरी है। मैं यहां पर एक आर्क ले लेता हूं, ये इसके बराबर ले लो। ये देखिए मेरा प्रोफाइल क्लोज हो चुका। स्टार्ट पॉइंट मेरा इधर आ रहा है, नो प्रॉब्लम, आप इसको यहीं रहने दो, ओके कर दीजिए। ये हो गया मेरा पहला प्रोफाइल। अभी इंसर्ट करेंगे दूसरे प्रोफाइल के लिए और स्केच में जाएंगे। ये लिया मैंने एक्सिस एंड एलिप्स, एक इधर दूसरा इधर। याद रखिए इसके साथ ये टेंजेंट होना चाहिए। ये जो है मेरा 3 इंच का है और ये जो है मेरा 1 इंच का है। शाबाश। मैं जरा यहां पर एक और चीज आपको दिखाना चाहता हूं। पिछले वाले स्केच में हमारे पास 4 नोड्स था, 1 2 3 और ये 4। इलिप्स में हमारे पास कितने नोड्स हैं? 0। तो यहां हमें बनाना होगा, कैसे? डिवाइड करके, राइट क्लिक करके सेंटर एक्सिस ले लो, 1 2, यहां पर 45 डिग्री डालना होगा इधर से इधर तक, और मुझे वो डिवाइड करना होगा। ये लो डिवाइड, 1 2 3 4, 4 जगहों पर हमें डिवाइड करना होगा। ये जो भी है आप इसको पकड़ के लॉक कर दो। ओके, देखिए आया तो है, लेकिन मेरा स्टार्ट पॉइंट जरा गड़बड़ हो गया है। तो पहले वाले स्केच का स्टार्ट पॉइंट इधर था, तो दूसरे वाले का किधर होना चाहिए? इधर होना चाहिए। इसको सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करके स्टार्ट पॉइंट पे क्लिक कर दो। ओके, अब देखिए ये मेरा काम परफेक्ट हुआ। सी, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज था, आपको जरा ध्यान से ये करना होगा। एक बार में अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप 2 बार, 5 बार, 10 बार देखो इसको। ओके, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज था यहां पर। इस पोर्शन को अगर आप चाहें तो हटा सकते हैं, नहीं तो रहने दो। मैं इसको रिवॉल्व कट कर दूंगा, कंट्रोल प्लस डी प्रेस कर दो। अब मैं इसको लेता हूं, इसको पैटर्न करेंगे। यहां से एक्सिस लिया, एक्सिस नहीं दिख रहा आपको, यहां से एक्सिस ऑन करना होगा। इसको सेलेक्ट कर लेता हूं। कितने चाहिए? 8 एंगुलर एक्सटेंट, 8 है कि 6 है? 8 है। ओके, ये देख लीजिए, ये मैंने बना दिया है। अब ये जो पोर्शन है उसको आप चाहो तो रिवॉल्व कट कर सकते हो। आप थोड़ा सा दूसरा टूल भी यूज कर सकते हो फेस को डिलीट करने के लिए, उसके बारे में मैंने अभी बताया नहीं है। तो फिलहाल मैं क्या करूंगा, रिवॉल्व कट करके ये हटाने वाला हूं। नो प्रॉब्लम, प्लेन को मैं जरा ऑन कर देता हूं। इसको सेलेक्ट किया, रिवॉल्व ले लो, यहाँ से हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी, आप डायरेक्ट रेफरेंस ले लो, एक दो तीन चार, यहाँ से भी ले लो, यहाँ से भी ले लो, फौरन हो जाएगा। इस तरह से मैंने प्रोफाइल ले लिया और इसको सेंटर से हम क्या करेंगे, रिवॉल्व करेंगे। मटेरियल रिमूव, ओके। ये भी पोर्शन हम कर देते तो अच्छा होता। तो चलिए मैं एडिट में जाता हूं, यहां पर गया और इसको ले लेता हूं, राइट क्लिक करके रेफरेंस, ऐसा कुछ। यहां से मैं रेक्टेंगल लेता हूं, जैसा लगे यहां तक ले लो, नो इशू। 0.5 का भी ले लेंगे तो भी चलेगा। रिवॉल्व करके मटेरियल रिमूव हो गया। And you can see here हमें थोड़ा सा पापड़ बेलना पड़ा स्पोक के लिए, बट ये ज़रूरी था, इसके बिना हमारा होगा नहीं। ये देखिए ये हट गया, ऊपर वाला भी हट गया। अब मैं इस स्केच को जरा हाइड कर देता हूं। सी परफेक्ट। नेक्स्ट काम क्या है, यहां एक छोटा सा कटआउट करना है 1.5 डायमीटर का। डेप्थ कितना है 0.2 इंच। सेलेक्ट करेंगे एक्सट्रूजन, सर्कल ले लेता हूं 1.5 diameter. Okay, flip the direction, remove material already on है 0.2 से ओके, ये हो गया। दूसरा होल्स लेने हैं, डायमीटर क्या है बॉस, ये देख लीजिए यहां पर 6 नंबर 0.75 डायमीटर का होल लेना है और इसका पीसीडी ये देख लीजिए यहां पर दिया हुआ है 3.20 का पीसीडी है, नो प्रॉब्लम। तो मैं क्या करता हूं, होल लेता हूं डायरेक्ट, यहां से थोड़ा डायमीटर मैं कम कर देता हूं 0.75 ना, शाबाश। इसको पकड़ के एक्सिस के साथ दे दो एक रेफरेंस, और दूसरा रेफरेंस मैं जरा दे देता हूं प्लेन के साथ। ये प्लेन जो रहेगा मेरा जीरो में रहेगा, और यहां से पकड़ लो डायमीटर 3.20 का पीसीडी लेना है सी, तो यहां हम लोगों को 3.20 डालना होगा। ओके, काफ़ी है, हो गया हमारा काम। टू नेक्स्ट कर देता हूँ। ये देख लीजिए परफेक्ट आया है। सी, ये वाला होल मैंने लिया। ध्यान में रखिए पीसीडी हमारा 3.20 है, 6 होल लेने हैं और डायमीटर 0.75 का। तो ये सारी चीज़ें हमने ले लिया है। Okay, pattern axis 6, angular extents से ओके। ये देखो, इन सबको मैं ऑफ कर देता हूं यहां से। ये देख लीजिए, परफेक्ट आया, गुड। Now what, fillets. तो फिलेट देखिए यहाँ पर 0.1 दिया हुआ है। तो चलिए अब हम लोग 0.1 इंच का फिलेट लेते हैं, यानी राउंड लेते हैं। ओके, ये हुआ पहला काम। फिर दूसरा लेता हूं यहां से, और ये लास्ट वाला। ओके, सी, इसमें तो हमने फिलेट्स अप्लाई कर दिए। नीचे वाले में भी लेना है तो आप ले सकते हो। एज को सेलेक्ट करता हूं, राउंड्स, और इधर भी लेना है तो आप ले लीजिए। एक एक करके अप्लाई कर देते हैं ज़रा। बी केयरफुल, सही एज को सेलेक्ट करना है। ओके, कंट्रोल प्लस डी। अब आखिर में इधर भी ले लेता हूं थोड़ा एज। ओके, सी, ये हमारा परफेक्ट हो चुका, जो ड्राइंग में था उसके हिसाब से हमने इसको बना दिया है। ओके, हाँ, अगर थोड़ा बहुत इधर भी डालना है तो आप डाल सकते हो, है ना। तो ले लेते हैं थोड़ा बहुत इधर भी 0.1 का, या तो फिर 0.05 ले लेता हूँ। दैट इज नॉट नेसेसरी, मैं अपने हिसाब से ले रहा हूँ इसको।
यहाँ से मैंने इन सबको भी अप्लाई कर दिया। अंदर भी लेना है तो अंदर में भी ले सकते हैं थोड़ा सी। तो अभी हमारे पास कोई भी शार्प एज नहीं बची है ना। ओके कर देता हूं और ये हमारा हुआ काम कंप्लीट। इधर वाला छूट गया ना जी, इसको भी ले ही लेते हैं। ये देखो, शाबाश, ओके, कंट्रोल प्लस डी, और ये हमारा टायर व्हील बनके हो गया तैयार। अपीयरेंस कैसा है बॉस? कुछ इस तरह से है। क्रोम, मैं यहां से क्रोम जैसा ही कुछ ले लेता हूं। यस, ये देख लीजिए। तो इस तरह की चीज़ें हम लोगों को प्रैक्टिस करनी होगी, तब जाके हम लोग कंपनी में टिक पाएंगे। नहीं तो क्या है, एक से एक धुरंधर होते हैं डिज़ाइनर, है ना। तो हम लोगों को अपनी पहचान बनानी है, इसमें करियर करना है, तो ज़रा लेवल लेवल का काम करना होगा ना, नहीं तो कैसे टिकेंगे कंपनी में। ये देख लीजिए। तो इस तरह से हम लोगों को अलग-अलग असाइनमेंट्स की प्रैक्टिस करनी होगी। तो मैं तो ये सब करा ही रहा हूँ, है ना, लेकिन आप लोग भी थोड़ा मेहनत कीजिए ताकि हम दोनों मिलके रिजल्ट अच्छा दें। ओके, यहाँ पर भी थोड़ा बहुत फिलेट लेना है तो आप ले लीजिए। अगर आपने मेरे लेक्चर्स को केयरफुली देखा तब तो कोई दिक्कत आएगी नहीं, है ना, लेकिन फिर भी आती है तो रिपीट कर लो ज़रा सा। चलो चलो इसको अब आप बनाओ, है ना। मिलते हैं फिर अगले सेशन में अगले ट्यूटोरियल के साथ। Bye bye, good day, take care. मैं इसको सेव कर लेता हूँ।